Hello friends, welcome back once again on my channel. मैं हूं किरण और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरा ये चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। आज का जो makeup tutorial है specially for guest makeup tutorial है, वो भी indian wedding party के लिए। अगर आप शादियों में जाना चाहते हैं और एज ए guest जाना चाह रहे हैं तो इस तरह का makeup आप ज़रूर कर सकते हैं दोस्तों। एक्चुअली अभी शादियों का सीजन चल रहा है, इसलिए लगातार मैं जो है इस तरीके का Indian wedding guest makeup tutorial लेकर के आ रही हूँ आपके सामने। तो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता होगा उम्मीद करती हूँ। तो आज का ये वीडियो भी आपको अच्छा लगेगा, इसके लिए आप मुझे कमेंट्स करके मुझे बता सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये makeup tutorial. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे makeup लगाने के लिए सबसे पहले अपने फेस को मैं हाइड्रेट कर रही हूँ। ये है एल्प्स गुडनेस का एसेंशियल ऑयल, इसकी मदद से अपने फेस को बहुत ही अच्छे से हाइड्रेट करूंगी। उसके बाद एन वाई बे का ये मैंने कलर करेक्टर लिया हुआ है, यानी कि अपनी स्किन को ऑन इवन है तो आपको इवन करने के लिए कलर करेक्टर है ऑरेंज कलर का एन वाई बे का, वो लगा लेते हैं। जहाँ पे भी आपका डार्कर टोन है या फिर बहुत ही ज़्यादा दाग धब्बे है उसको लगा के यहाँ पे मैंने फिंगर टिप की मदद से सभी को बहुत ही अच्छे से मर्ज कर लेना है। आप चाहे तो यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप फिंगर टिप की मदद से भी इसको इस तरह से मर्ज कर सकते हैं। इससे क्या होगा, स्किन आपका इवन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है बहुत ही अच्छा हमारा ये फाउंडेशन है एस क्यू का, एस टे क्वैकी, बहुत ही बढ़िया है और मेरी स्किन टोन से बहुत ही ज़्यादा मैच होता है, वो लगा लिया है मैंने। और यहाँ पे मैं फिंगर टिप की मदद से बहुत ही अच्छे से इसको ब्लेंड करूंगी। आप चाहें तो यहाँ पे ब्रश या फिर ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं आज मैं मेरी फिंगर टिप की मदद से बहुत ही अच्छे से ब्लेंड करूंगी। एस क्यू नहीं है तो आप यहाँ पे फिटमी का थ्री थर्टी शेड नंबर भी यूज़ कर सकती हैं फाउंडेशन, वो भी मैं अक्सर लगाती हूँ। एन वाई बेई का ही मेरे पास ये हमारा कंसीलर है। तो कंसीलर लगाने के लिए क्या होता है, आपको सेंटर ऑफ फेस जैसे आंखों के नीचे, फोरहेड वगैरह पे सेंटर ऑफ फेस को हाईलाइट करने के लिए और थोड़ा सा डार्क सर्कल वगैरह को भी आ, हा, मतलब हाइड करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है, वो लगा लेती हूँ। और उसके बाद ब्रश की मदद से इसको बहुत ही अच्छे से यहाँ पे मैं ब्लेंड करूँगी। ब्रश की मदद से बहुत ही अच्छे से ब्लेंड होता है। तो इस तरीके से जो है सभी जगह बहुत ही अच्छे से ब्लेंड करें। और कंसीलर से जैसे होता है ना, सेंटर ऑफ फेस आपको बहुत ही अच्छे से हाईलाइट होता है और सुंदर भी दिखता है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमने ब्लेंड कर लिया हुआ है। ये रहा कलर बार का हमारा कॉम्पैक्ट पाउडर है, उसकी मदद से हम कंसीलर और प्लस फाउंडेशन जो हमने लगाया है उसको बहुत ही अच्छे से सेट करेंगे। सेट करने से क्या होगा, ये जो बिल्कुल आपका पसीना या फिर उस तरह का जो कुछ भी होगा ना, वो बिल्कुल भी नहीं आएगा और बिल्कुल नेचुरल लुक भी दिखेगा। तो बहुत ही अच्छे से हमने इसको सेट कर लिया हुआ है। गर्दन पे भी ज़रूर करें क्योंकि makeup हमेशा गर्दन के साथ आपको होना चाहिए, ऐसा नहीं कि गर्दन का कलर कुछ और फेस का कलर कुछ और दिखे। उसके बाद यहाँ पे मैंने कलर बार का लिया हुआ है, आईब्रो पेंसिल है और ये पेंसिल मेरा ब्राउन शेड है। तो आईब्रो को बहुत ही अच्छे से यहाँ पे हम क्लीन करेंगे। आपका आईब्रो अगर बहुत ही पतला है और थोड़ा सा उसको शेप देना चाहते हैं तो आईब्रो पेंसिल की मदद से बहुत ही अच्छे से शेप दे, और बहुत ही लाइट है तो उसको थोड़ा सा डार्क कर सकते हैं इसकी मदद से। और ब्रश रहती है इस तरीके का, इसकी मदद से आप इसको ज़रूर एक बार कॉम्ब करें, जिससे क्या होगा बहुत ही अच्छे से वो मर्ज हो जाएगा आईब्रो पेंसिल में जो कलर होता है। उसके बाद कंसीलर की मदद से इसको हम बहुत ही अच्छे से क्लीन करेंगे, शेप देंगे और इससे क्या होगा आईब्रो जो है और भी ज़्यादा सुंदर दिखेगा। तो इस तरीके से जो है हम लगा लेते हैं और फिर यहाँ पे हम जो है ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से या फिर इसको ब्रश की मदद से बहुत ही अच्छे से मर्ज करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो बहुत ही सिंपल है, आईब्रो को क्लीन करने से आईब्रो और भी ज़्यादा सुंदर और अच्छा दिखता है। ये मैंने कर लिया है, ये देखिए बहुत ही इजी होता है दोस्तों। पहली बार अगर आप करोगे तो शायद नहीं हो, इसको टाइम लगेगा करने के लिए। और फिर हमने यहाँ पे सेम कॉम्पैक्ट पाउडर लेकर के उसको बहुत ही अच्छे से मर्ज कर देंगे। और यहाँ पे मैं लगा रही हूँ सेलो टेप। इससे क्या होगा कि आपका जो आईब्रो का जो हमने आई शेडो लगाना है बहुत ही अच्छे से शेप में आएगा और इधर उधर फैलेगा नहीं। तो यहाँ पे मैंने मार्स का बहुत ही अच्छा आई शेडो पैलेट लिया हुआ है। उसमें से हम सबसे पहले लेंगे हल्का सा ब्राउन शेड का ट्रांजिशन कलर। ट्रांजिशन कलर लेने से क्या होगा आपका आईब्रोज और भी सुंदर लगेगा। तो ब्राउन शेड लेने के बाद इसमें से हम उसके बाद सेकंड कलर लेंगे, वो इससे हल्का सा डार्क लेंगे और फिर उसको क्या करेंगे, थोड़ा सा जो हमारा क्रीज लाइन एरिया होता है ना वहाँ पे लगाएंगे। तो ब्लेंड करते हुए सारे कलर्स लगाने हैं दोस्तों, ऐसा नहीं कि लेकर के आपको आईब्रो के ऊपर रख देना है। और फिर यहाँ पे हमने लगाना है क्रीज लाइन, उससे यहाँ पे cut crease बनाएंगे। यानी कि आज का जो makeup tutorial है cut crease बनाते हुए आपको बहुत ही अच्छा स्मोकी आई क्रिएट करना है। तो यहाँ पे हमने कंसीलर लिया है और बहुत ही पतले वाला जो पेंसिल टाइप का ब्रश होता है उसकी मदद से यहाँ पे cut crease बनाएंगे इस तरीके से। और फिर जो नीचे वाला फॉल हुआ है वहाँ पे हम इसको बहुत ही अच्छे से भरेंगे और इसको पूरे पे नहीं भरना है, आधे ही आईलिड पे भरना है। तो इस तरीके से देखिए दोनों आंखों पे हमने कर लिया हुआ है। और फिर यहाँ पे हम लेंगे black eyebrow eye shadow. Same eye shadow palette में से मैंने ब्लैक शेड लिया हुआ है और फिर आंखों का जो आउटर कॉर्नर होता है ना वहां से इसको भरते हुए इस तरीके जो है लगाएंगे और ब्रश की मदद से अभी रख देंगे और फिर बाद में आराम से इसको ब्लेंड करेंगे। तो एक बहुत ही खूबसूरत सा लुक क्रिएट होकर के आएगा। तो ये makeup जो है दोस्तों ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है और ज़्यादा इजी भी नहीं है। इसको करने के लिए आपको कम से कम दो से तीन बार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। और फिर अंदर के जो आई कॉर्नर होता है, आईलिड होता है, वहाँ पे हमने लेना है सेम आई शेडो पैलेट में से गोल्ड वाला कलर जो होता है ना, हल्का सा ग्लिटरी शेड है और ग्लिटरी नहीं बोल सकते हैं इसको आप, मतलब हल्का सा जो है सिमरी शेड बोल सकते हैं। और ले करके दोनों आईलिड पे इस तरह से ले करके और दोनों आई कलर को बीच में इस तरह से ब्लेंड करेंगे, जिससे हमें ये नहीं लगे कि दोनों कलर अलग अलग लग रहा है। तो बहुत ही सुंदर सा लुक क्रिएट हुआ है, आप देख सकते हैं cut crease क्या मस्त बना है, बहुत ही सुंदर। तो यहाँ से हमने आई शेडो में ये हमने टेप जो लगाया था वो टेप हटा देते हैं। और यहाँ पे आप चाहें तो दोस्तों क्या बोलते हैं आपका जो आईलाइनर है वो लगा सकते हैं। और मैं नीचे में भी सेम लोअर लैशन पे जो आई शेडो हमने ऊपर लगाया है ट्रांजिशन कलर के लिए वो लगा लेते हैं। और फिर ब्लैक वाला शेड से इस तरह से थोड़ा सा नीचे में भी थोड़ा सा स्मोकी लुक देते हैं। तो बहुत ही सिंपल है, जो आई शेडो आपने ऊपर लगाया है सेम आपको नीचे लोअर लैशन पे भी लगाना है। और यहाँ पे मैं जो है काजल ही लगा रही हूँ। यहाँ पे आप चाहें तो आईब्रो पेंसिल सॉरी लाइनर लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे काजल की मदद से जो है लाइनर लगा रही हूँ और बहुत ही अंदर अंदर लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना है, बिल्कुल नेचुरल लुक लेके आना है, इसलिए ज़्यादा मैं नहीं लगा रही हूँ भड़काऊ। और फिर सेम लोअर लैशन पे भी हम सेम यहाँ पे काजल लेंगे। काजल जो है बेला बोस्ता का है, बहुत ही अच्छा पेंसिल काजल है जो कि बहुत ही अच्छे से लगता है। और फिर मस्कारा लेंगे दोस्तों, मस्कारा हमेशा लगाएं जब भी आपको फॉल्स लेसेस फेक लेसेस लगाना हो, उसके बाद पहले आपको जो है मस्कारा से कोट करना चाहिए, इससे क्या होगा बिल्कुल नेचुरल लुक आता है। तो मस्कारा सॉरी फॉल्स लेसेस लगाने के एक अलग tutorial आपको मेरे चैनल पे मिलेगा, एक बार आप ज़रूर चेक करें, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो दोनों आंखों पे हमने फॉल्स लेसेस बहुत ही अच्छे से लगा लेना है दोस्तों, इस तरीके से। इसको लगाना आपको लगेगा पहली बार में बहुत ही मुश्किल है, लेकिन मुश्किल नहीं है। देखिए कितने अच्छे से लग गया और आंखों का लुक देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है दोस्तों, बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो मुझे मेरा आंखों का लुक बहुत ही पसंद आया है, आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। और उसके बाद यहाँ पे हमने लिया है मैबलिन का कंटूर पाउडर है, तो कंटूर पाउडर ज़रूर लगाएं, कंटूरिंग अपने फेस में ज़रूर करें, इससे आपके फेस अगर बल्गी है, थोड़ा मोटा है तो थोड़ा शेप में दिखता है, प्लस आपके फेस में जो है एक कलर ऐड होता है, वार्मथ ऐड होता है। तो मैं इसको एज ए ब्राउन्जर इस्तेमाल कर रही हूँ कंटूर पाउडर को। इसको लगा लेते हैं और लगा करके बहुत ही अच्छे से ब्लेंड करते हुए लगाएंगे। ये देखिए कितना अच्छा मस्त कलर आया हुआ है। और इस तरीके के ब्रश की मदद से जो है यहाँ पे नोज़ पे थोड़ा शेप देंगे, नोज़ पे ये ब्रश टाइप का होता है। और फिर देखिए ना, नाक थोड़ा सा पतला भी दिख रहा है। और फिर यहाँ पे हमने कलर बार का blush लिया हुआ है। blush बहुत ही खूबसूरत blush है, ज़्यादा डार्क मैं नहीं लगाऊंगी, बिल्कुल हल्का सा लगाऊंगी ज़्यादा, क्योंकि नेचुरल लुक लेना है। तो ये देखिए बहुत ही हल्का से। और उसके बाद यहाँ पे एस क्यू का बहुत ही अच्छा ये हमारा जो एल्यूमिनेटर कम हाईलाइटर है, तो वो लगा करके बहुत ही अच्छे से यहाँ पे इसको हम फिंगर टिप की मदद से ब्लेंड करेंगे। थोड़ा सा party लुक लेना है तो हल्का सा हाईलाइटर थोड़ा ज़्यादा करके ही लगा रही हूँ मैं, ये देखिए। और उसके बाद यहाँ पे हमारा कलर बार का बहुत ही अच्छा मैबलिन का मास्टर क्रोम जो है हाईलाइटर है गोल्ड शेड का, उसके ऊपर इस तरह से ला, ला लेते हैं। तो इससे क्या होगा, बहुत ही सुंदर लग रहा है। और आप इसको चाहे तो बाद में थोड़ा सा अगर आपको ज़्यादा लगे तो हटा भी सकते हैं, ब्लेंड भी कर सकते हैं। बस हो गया। यहाँ पे सेम हमने हाईलाइटर में से ये जो आई कॉर्नर पे लगा लेते हैं, ये आई कॉर्नर पे ये देखिए, और थोड़ा बाहर निकाल के भी लगाते हैं। और फिर आईब्रो के नीचे थोड़ा सा लगा लेंगे ये इस तरीके से। तो बहुत ही सिंपल तरीके से हमने लगा लिया है पूरे makeup में। यहाँ पे मैंने दो तरह का लिपस्टिक लिया है, लिक्विड लिपस्टिक है एन वाई बी का, न्यूड लिपस्टिक है। न्यूड से एक हल्का डार्कर टोन पहले मैं लगा रही हूँ होठों पे, क्योंकि मेरा होंठ थोड़ा डार्क है तो उसको थोड़ा सा बैलेंस करने के लिए मैंने हल्का डार्कर टोन लिया है। और उसके बाद इसके ऊपर मैं लगाऊंगी न्यूड लिपस्टिक। इससे क्या होगा, बिल्कुल अच्छा और ब्लेंडी लुक आएगा, बहुत ही सुंदर लुक आएगा, नेचुरल लुक आएगा। ये लगा करके बहुत ही अच्छे से यहाँ पे मैं ब्लेंड कर ले रही हूँ। देखिए क्या मस्त लुक आया है ना।
एक्चुअली मेरे होंठ पे शायद नेचुरल लुक अच्छा नहीं लगता है। और थोड़ा सा मैं हाइलाइटर यहाँ पे लगाऊंगी होंठ के ऊपर, जिससे हमारा होंठ थोड़ा सा शाइनी दिखे और खूबसूरत दिखे। तो कितना मस्त लुक क्रिएट हुआ है। थोड़ा सा यहाँ पे मैं फिक्स करूँगी makeup फिक्सर की मदद से, जिससे हमारा makeup लॉन्ग लास्टिंग हो। तो मैबलिन का इन्फ्लेमेबल makeup फिक्सर की मदद से हमने अपने makeup को बहुत ही अच्छे से सेट कर लिया है। हमारा makeup जो है लॉन्ग लास्टिंग रहेगा। तो ये रहा हमारा फाइनल लुक दोस्तों। तो indian wedding guest अगर आप makeup करना चाहते हैं तो ये वाला बहुत ही बढ़िया है। अगर आप इस वाले लुक को रिक्रिएट करते हैं तो मुझे ज़रूर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे हैशटैग करके लिखिएगा, हैशटैग Kiran Shankar. और कैसा लगा आप लोगों को ये tutorial वो भी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। किसी भी ड्रेस के साथ, किसी भी indian आउटफिट के साथ ये वाला लुक क्रिएट कीजिए और मुझे ज़रूर बताइए। तो आप सबसे फिर से मिलती हूँ एक नए ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Take care, bye bye, thanks for watching, love you all.